So hello guys welcome back to the channel Super Wrestle. तो आज हमारे को देखने को मिला एक और AEW Dynamite का बेहतरीन एपिसोड जिसमें हमारे को Jon Moxley Bryan Danielson CM Punk हर कोई देखने को मिला। तो क्या कुछ हुआ आज की इस AEW Dynamite में, चलिए देखते हैं। तो आज शो की शुरुआत में हमारे को यहाँ पर देखने को मिलते हैं AEW के अनडिस्प्यूटेड चैंपियन जॉन मॉक्सली, जो अपनी दासो एंट्री लेने के साथ साथ आते हैं और अपनी जो चैंपियनशिप है उसके लिए एक ओपन चैलेंज अनाउंस करते हैं। वो ओपन चैलेंज बेसिकली सिर्फ CM Punk के लिए आप कह सकते हैं, क्योंकि वो हैशटैग नंबर वन कंटेंडर भी हैं इनकी चैंपियनशिप के लिए। लेकिन जो हाल ही में अटकलें लगाई जा रही थी कि CM Punk AEW छोड़ रहे हैं, उसके बाद इसीलिए AEW में डीन एम्ब्रोज ने ये ओपन चैलेंज दिया था आज। तो इसके ठीक बाद ही हमारे को बैक स्टेज से बंदा आता हुआ दिखता है और जो पर्चा छोड़ के गए होते हैं डीन एम्ब्रोज, जो कॉन्ट्रैक्ट छोड़ के गए होते हैं डीन एम्ब्रोज रिंग के बीच में, वो उठाता है, अपनी जेब में डालता है और वहाँ से चलता बनता है। अब ये बंदा कौन है इसके बारे में हम आगे बात करेंगे। तो नेक्स्ट हमारे को यहाँ पर देखने को मिलता है ब्रायन डैनियल्सन और जैक स्वैगर के बीच मैच। अब मैं आपको ये पुराना नाम इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि जैक स्वैगर के नाम से इनको काफ़ी लोग जानते हैं और उनका जो मैच था वो आज का काफ़ी ज़्यादा बढ़िया था। WWE से कई ज़्यादा बढ़िया मैच आप इसे कह सकते हैं, क्योंकि इसमें हमारे को कई सारे ऐसे मूव्स देखने को मिले जिसमें आप पब्लिक के रिएक्शन देख सकते हैं पीछे। और इसके बाद आज के इस मैच में जब जीत होती है डैनियल ब्रायन की, तो क्रिस जेरिको की टीम के पंटर आगे उन्हें मारने लग जाते हैं, क्योंकि क्रिस जेरिको का उनसे उनका संडे को ऑल आउट में मैच है। तो उन्हें बचाने के लिए वहाँ पर डैनियल ब्रायन के दोस्त जो भी हैं वो वहाँ पर पहुँच जाते हैं, जिसमें होते हैं सिजारो भी। तो नेक्स्ट जो हमारे को सेगमेंट देखने को मिलता है उसमें चार बंदे द विंगमैन की टीम आती है और वो कह सकते हैं एक तरीके से कि प्रोटेस्ट करती है। उसके बाद वहाँ पर हमारे को जो देखने को मिलता है एक बड़ा सारा लंबा सुपरस्टार, जिसको देख के अगर आप नहीं पहचाने तो मैं आपको बता दूँ कि ये और कोई नहीं बल्कि WWE के Bigcass हैं। और वो आते हैं सीधा, जो उन्होंने पहले मैंने भी इनको नहीं पहचाना था, लेकिन जब इन्होंने किक मारी जो इनकी बिग बूट था, उसके बाद से मैं पहचान गया कि हाँ ये Bigcass ही है। तो नेक्स्ट हमारे को AEW पे विमेंस सेक्शन देखने को मिलता है, doctor Britt Baker DMD and Jamie versus Toni Storm and Hikaru Shida. अब इनका जो मैच होता है काफ़ी ज़्यादा बढ़िया देखने को मिलता है, जिसमें WWE की जो फीमेल सुपरस्टार्स हैं उनसे काफ़ी ज़्यादा कह सकते हैं कि थोड़ा मुश्किल मैच ही हमारे को देखने को मिलता है, क्योंकि इनके जो सुपरस्टार्स के जो मूव्स हैं, कई ऐसे मूव्स हैं जो WWE में बैन हो चुके हैं और वो फिर भी AEW में दिखाए जा रहे हैं। वहीं बात की जाए अगर इस मैच में जीत की, तो यहाँ पर जीत होती है टोनी स्ट्रोम और हिकारू शिदा की। तो नेक्स्ट हमारे को देखने को मिलता है कि वही बंदा जो जॉन मॉक्सली का ओपन चैंपियनशिप का कॉन्ट्रैक्ट उठा के चला जाता है, वो CM Punk को काफ़ी खरी खोटी सुना रहा होता है। और वो CM Punk को इसलिए आता है क्योंकि CM Punk आए थे लटका लटका हुआ मुंह लेकर, और फिर उसके बाद ये बंदा आता है और बोलता है कि मैं इसका कोच हूँ काफ़ी टाइम, लंबे टाइम से। और CM Punk को एकदम से, मतलब जैसे आपने उरी देखी होगी ना, हाउस द जोश, हाय सर, सेम वही चीज़ होती है। उसके बाद CM Punk में जो जोश आता है, ऑडियंस में घुस जाते हैं और ऑडियंस में घुस के फिर कॉन्ट्रैक्ट पे साइन करते हैं। अब हमारे को नेक्स्ट यानी कि संडे देखने को मिलने वाला है Jon Moxley versus CM Punk के बीच उनकी अनडिस्प्यूटेड चैंपियनशिप के लिए मैच।
तो अब बड़े चलते हैं अपने नेक्स्ट सेगमेंट पर, जो कि था थ्री ऑन थ्री का टैग टीम मैच, जिसमें एक टीम तो काफ़ी ज़्यादा डोमिनेट करती दिखी और दूसरी टीम थोड़ी सी हल्की पड़ती दिखाई दी। लेकिन जो इस मैच की फिनिशिंग थी, जो इस मैच में हमारे को पावर बॉम्ब देखने को मिला, आप इसको बटिस्टा बॉम्ब भी कह सकते हैं। अगर डब्ल्यू डब्ल्यू देखी होगी तो बटिस्टा बॉम्ब, बटिस्टा ही ऐसे फिनिशिंग लगाते थे, सेम ऐसा ही फिनिशिंग हमारे को देखने को मिला और इस भाई की बॉडी भी एकदम बटिस्टा जैसी है। तो अब हमारे को अगला सेगमेंट देखने को मिलता है फेटल फोर वे मैच, क्योंकि इनका ऑल आउट यानी कि ए ई डब्ल्यू ऑल आउट में जो मैच है वो है एट मैन का लैडर मैच, वो भी कसी लैडर मैच। अब जो हमारे को देखने को मिलेगा उसके जो चार बंदे हैं उनका जो हमारे को मैच मैच देखने को मिलता है, जिसमें हमारे लूचा के भी हमारे को पार्टिसिपेंट्स देखने को मिलते हैं। लेकिन इस मैच में व्हीलर की जीत होती है, वो भी आप देख सकते हैं कैसे अतरंगी पिनफॉल के साथ। नेक्स्ट हमारे को देखने को मिलता है अपना आज का ये मेन इवेंट। अब ये बेसिकली मेन इवेंट दो टीमों के बीच नहीं था, बल्कि आप कह सकते हैं कि दो रेसलिंग फेडरेशंस के बीच था, क्योंकि एन जे पी डब्ल्यू यानी कि न्यू जापान प्रो रेसलिंग के रेसलर्स आए हुए थे और हमारे ए ई डब्ल्यू के रेसलर्स तो थे ही। और जब बाहर की फेडरेशन का बंदा आके हमारी फेडरेशन में आके रेस करता है तो हमारे को जो जीतने का वो होता है वो और ज़्यादा बढ़ जाता है, क्योंकि हमारे को भाई बाहर का बंदा आके कैसे हरा दे, तो हमारे को जीतना होता है। और दूसरा इस मैच में जो कैनेडी ओमेगा थे वो काफ़ी ज़्यादा हमारे को डोमिनेट भी करते दिखे और उन्हीं के फिनिशिंग के साथ इसकी जीत भी होती है। तो इसी के साथ होती है आज के नेक्स्ट हमारी वीडियो ख़त्म। तो आप मेरी तरह अगर ए ई डब्ल्यू और डब्ल्यू डब्ल्यू दोनों के ही फ़ैन हैं तो चैनल को फटाफट सब्सक्राइब कर दीजिए और मिलते हैं इन माय नेक्स्ट वीडियो।